हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो welcome to Centum Academy YouTube channel, जहां पे मिलता है आपको जेन्युइन कंटेंट जो आपकी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स प्रिपरेशन में आपकी सहायता करता है। तो दोस्तों आज हम लेके आए हैं एक और सवाल आपके लिए Art of Problem Solving में, और ये सवाल है COORDINATE GEOMETRY से। सो COORDINATE GEOMETRY एक ऐसा टॉपिक है जिससे हर बच्चा डरता है, क्योंकि मोस्टली जो फोकस होता है वो एल्जीब्रा और कैलकुलस पे ही होता है। COORDINATE GEOMETRY कहीं ना कहीं इग्नोर हो जाता है। तो आज का सवाल हम COORDINATE GEOMETRY पे ले रहे हैं और ये सवाल आइए पढ़ते हैं। सबसे पहले क्या है, let the circle, एक सर्कल की इक्वेशन दी रखी गई है, वहां पे आपको अल्फा बीटा भी दिया हुआ है। Meets the rectangular hyperbola xy equal to c square at 4 points A B C D. The equation of the circumcircle of the triangle formed by joining the orthocenters of triangles ABC, ABD, ACD is given by x square plus y square plus 2gx plus 2fy plus k equal to 0. ठीक है, तो पहले इस चीज को समझ लेते हैं कि दिया क्या हुआ है। आपको एक रेक्टेंगुलर हाइपरबोला दिया गया हुआ है x y equal to c square. ठीक है, ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला इस एक सर्कल से टकराता है, टकराता है मतलब इंटरसेक्ट करता है, और कहाँ कहाँ इंटरसेक्शन पॉइंट है, ए बी सी डी पे। ठीक है, अब आप क्या करते हो, तीन ट्रायंगल बनाते हो, A B C, A B D और ए सी डी। ठीक है, तीनों के ऑर्थो सेंटर को निकालते हो और वो ऑर्थो सेंटर से एक सर्कल को पास करते हो जिसकी इक्वेशन आपको लास्ट में दी, दी गई है, x square plus y square plus two g x plus two f y plus k equal to zero. तो अगर अल्फा प्लस बीटा सिक्स है तो हमें g plus F plus K का मान निकालना है। ऑप्शन दिए गए हैं वन, टू, फोर और फाइव। ओके, तो दोस्तों सबसे पहले तो ये देखते हैं कि अगर हमारे पास एक रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है x y equal to c square, तो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला कैसा दिखता है? ये जो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है ये कुछ इस प्रकार से दिखेगा। ठीक है, ठीक है, अब इस रेक्टेंगुलर हाइपरबोला को एक सर्कल काट रहा है। चलिए सर्कल भी बना लेते हैं। सर्कल के लिए दूसरा कलर चूज कर लेते हैं। चलिए एक सर्कल, हाँ, तो एक सर्कल काट रहा है। ठीक है, और ये पॉइंट्स ऑफ इंटरसेक्शन क्या है, ए बी सी डी। तो चलिए यहाँ पे ए लिख देते हैं, इसको बी मान लेते हैं, इसको सी मान लेते हैं, इसको डी मान लेते हैं। ठीक है, अब हम हर हर कोई जानता है कि रेक्टेंगुलर हाइपरबोला को पैरामेट्रिकली कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? ये तो कार्टेशियन फॉर्म ऑफ रिप्रेजेंटेशन हो गया। पैरामेट्रिकली कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? पैरामेट्रिकली हम x को सी टी लिखते हैं और y को c बाई टी लिखते हैं, ठीक है। हालांकि आप देख पा रहे होगे कि यहाँ पे t एक पैरामीटर है और आप जैसे ही x और y को मल्टीप्लाई करोगे t t will go for a t, ठीक है, कट जाएगा और c स्क्वायर बच जाएगा। तो ये बेसिकली पैरामेट्रिक फॉर्म है x y equal to c square का। तो पैरामेट्रिक फॉर्म का फायदा क्या होता है? पैरामेट्रिक फॉर्म से एक्चुअली आप, आप पॉइंट चूज कर सकते हो किसी भी कर्व पे जिसका पैरामेट्रिक फॉर्म आप जानते हो। तो पैरामेट्रिक फॉर्म में जो वेरिएबल इन्वॉल्व होता है वो सिर्फ पैरामीटर इन्वॉल्व होता है। जैसे कि अगर आप कोई पॉइंट लेते हो तो आप नॉर्मली क्या लेते हो, उसको x one y one, x one comma y one लेते हो। पैरामेट्रिक में आपको x one comma y one लेने की ज़रूरत नहीं है, आप क्योंकि एक्स वन और वाई वन दो वेरिएबल आ जाएंगे और जितने वेरिएबल होंगे आपके इक्वेशन में आपकी लाइफ उतनी ही तकलीफ दे होगी। तो इसमें क्या होता है, जैसे कोई पॉइंट चूज करना है मुझे ए, तो मैं क्या करूंगा, ए को चूज करूंगा simply C T one comma C by T one, ठीक है। सो बस टी वन की ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पे हमको, अगर ए का कोऑर्डिनेट चाहिए तो, अगर चाहिए तो, हालांकि यहाँ पे चाहिए नहीं होगा। तो ए का जो कोऑर्डिनेट है हम चूज कर सकते हैं C T one comma C by T one. उसी प्रकार से बी का जो कोऑर्डिनेट है आप चूज कर सकते हो C T two C by T two. उसी प्रकार से सी का कोऑर्डिनेट आप चूज कर सकते हो C T three comma C by T three, ठीक है। और डी का भी कोऑर्डिनेट चूज कर सकते हो C T four comma C by T four, ठीक है। चलिए, अब ये जो इक्वेशन है हाइपरबोला का वो सर्कल के साथ इंटरसेक्ट करता है। इसका मतलब क्या कि ये जो है this would satisfy, this should satisfy the equation of the circle, ठीक है। तो जहां भी इक्वेशन ऑफ द सर्कल है वहां पे x की जगह पे हम सी टी लिख देंगे। आप देख पा रहे होंगे इस सर्कल की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। और y की जगह पे c बाई टी लिख देंगे, ठीक है। सिंपल सा है। अब यहाँ पे टी स्क्वायर से थ्रू आउट मल्टीप्लाई कर देते हैं। टी स्क्वायर से मल्टीप्लाई करने के बाद आप देखोगे कि कुछ बाय क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन के आएगा आपके पास। चलिए मैं दिखा देता हूं इसको, ठीक है। आइए इस इक्वेशन को कहते हैं इक्वेशन नंबर वन। तो ये एक बाय क्वाड्रेटिक इक्वेशन है क्योंकि डिग्री फोर इक्वेशन है, और जाहिर सी बात है कि इस बाय क्वाड्रेटिक इक्वेशन के जो रूट्स होंगे वो हमारे T one, T two, T three और टी फोर होंगे, है कि नहीं? So the roots of these equations will be your parameters associated with the points A, B, C and D. Correct no? है कि नहीं? तो एक रोचक सी बात यहाँ पे मेरे को दिख के आ रही है कि अगर आप प्रोडक्ट ऑफ द रूट लोगे आप सबको मालूम होगा जब भी आप पॉलिनॉमियल इक्वेशन के साथ डील करते हो तो प्रोडक्ट ऑफ द रूट क्या होता है, द कांस्टेंट सी, यहाँ पे minus b plus c minus d plus, so plus c square by c square होता है, ठीक है, जो कि होगा वन। तो इसका ये मतलब है कि आपका product of T one T two T three T four आपका वन है। इसको भी हम लोग एक इक्वेशन बता देते हैं टू, ठीक है। अब आइए, अब यहाँ पे बात की गई है ट्राइंगल्स ए बी सी की, राइट, ए बी सी ट्राइंगल की बात की गई है। तो दोस्तों ये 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 अगर आप JEE एस्पिरेंट हैं, अगर आप सीरियस JEE एस्पिरेंट हैं तो ये बात आपको मालूम होनी चाहिए कि अगर आप किसी भी रेक्टेंगुलर हाइपरबोला पे तीन पॉइंट चूज करते हो, ठीक है, और एक ट्रायंगल क्रिएट करते हो बाय ज्वाइनिंग दोज थ्री पॉइंट्स और उसका ऑर्थो सेंटर निकालते हो, तो वो ऑर्थो सेंटर वो ऑर्थो सेंटर का कोऑर्डिनेट कुछ ऐसा होता है। चलिए मैं आपको एक बार लिख के बता देता हूं यहां पे। तो जैसे मान लीजिए आपने थ्री पॉइंट्स लिया है किसी भी रेक्टेंगुलर हाइपरबोला पे, ओके, तो जैसे एक पॉइंट है आपका ए, एक पॉइंट है बी, एक पॉइंट है सी, ठीक है, ठीक है। इसका मान लीजिए कोऑर्डिनेट है C T one comma C by T one, इसका कोऑर्डिनेट है C T two comma C by T two, इसका कोऑर्डिनेट है C T three comma C by T three, ठीक है। तो जब आप इसको ज्वाइन करते हो, जब आप एक ट्राइंगल बनाते हो और उस ट्राइंगल का ऑर्थो सेंटर निकालने की कोशिश करते हो, चलिए मैं आपकी मदद करता हूं ऑर्थो सेंटर निकालने में। तो एक लाइन ऐसा बना, एक लाइन ऐसा बना, ओके। तो वो ऑर्थो सेंटर एक्चुअली उस रेक्टेंगुलर हाइपरबोला पर ही लाई करता है। तो आपको यकीन नहीं हो रहा होगा, इसके लिए आप क्या करो, आप इसकी डेरिवेशन खुद करो और आपको ये पता चलेगा कि जो ऑर्थो सेंटर है एच, उसकी कोऑर्डिनेट निकल के आएगी, उसकी कोऑर्डिनेट निकल के आएगी minus C by T one T two T three comma minus C T one T two T three, ठीक है। तो इन तीनों पॉइंट्स ए बी सी को अगर आप एक ट्राइंगल में बनाते हो और उसका ऑर्थो सेंटर निकालते हो तो ऑर्थो सेंटर की कोऑर्डिनेट्स ये बन के आती है, ठीक है। और जाहिर सी बात है, जाहिर सी बात है इधर आप अगर आप इसको x मान लो और इसको y मान लो, ठीक है, और x इंटू वाई का मल्टीप्लीकेशन करो तो आपका T1 T2 T3 cut जाएगा, minus c minus c multiply होके c स्क्वायर ही बन के आएगा। मतलब वो x y equal to c square hyperbola पर ही लाई करेगा, ठीक है। चलिए, ये इंफॉर्मेशन आपको पता होना चाहिए। अगर आपको ये पता है तो आपका problem solving time drastically reduce हो जाएगा। अगर नहीं पता है तो चलिए इस, इस वीडियो के माध्यम से आपको पता चल गया आज। चलिए अब बढ़ते हैं। अब यहां पे बात हो रही है ट्राइंगल ए बी सी की। तो हमारे जो सिचुएशंस हैं जहां पे हम लोगों ने पॉइंट एज्यूम किया है ए बी सी का कुछ इस प्रकार से, C T one C by T one, C T two C by T two, C T T three C by T three, C T four C by T four. उसके हिसाब से ए बी सी का ortho centre triangle A B C H ortho centre का कोऑर्डिनेट हो जाएगा, जो कि मैंने ऑलरेडी यहां पे लिख रखा है, ठीक है। पर यहां पे यह भी ध्यान रखना है दोस्तों कि T one T two T three का जो प्रोडक्ट है, T one T two T three का जो प्रोडक्ट है टी फोर के साथ वो है वन। इसका मतलब क्या? इसका मतलब है T one T two T three is one by T four, ठीक है। तो मतलब हम इस एच को ऐसे भी लिख सकते हैं minus C T four comma minus C by T four, correct है कि नहीं? उसी हिसाब से, उसी हिसाब से triangle A B D, triangle A B D, triangle A B D, मैं ज्यादा टाइम नहीं लूंगा यहां पे। ट्राइंगल ए बी डी का जो कोऑर्डिनेट हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, अगर आप प्रॉपरली लिखोगे तो वो हो जाएगा minus C T one T two T four minus C T one T two T four, correct ना। अब T one T two T three T four का प्रोडक्ट वन है तो ये वापस से क्या बन गया, ये वापस से बन गया minus C T three comma minus C by T three, ठीक है। सिमिलरली, सिमिलरली जो हमारा लास्ट ट्रायंगल था, कौन सा ट्रायंगल था वो जरा देखें, ट्रायंगल था ए सी डी, है ना, A C D, A C D triangle था। तो ट्रायंगल ए सी डी का जो ऑर्थो सेंटर वो होगा वो हो जाएगा minus C T two comma minus C by T two, correct है कि नहीं, ठीक है।
समझ में आया? अब देखिए, अब इनसे एक पास करता हुआ सर्कल है, इनसे एक पास करता हुआ सर्कल है और वो सर्कल आपको दी रखी गई है x square plus y square plus two g x plus two f y plus k equal to zero. Okay, सबसे पहले तो इस बात की पुष्टि आपकी हो ही गई होगी कि ये तीनों ऑर्थो सेंटर्स, इनके नाम मैं अलग अलग कर देता हूँ, H one H two H three, ठीक है, H one H two H three नाम रख देता हूँ, नाम सेम नहीं रखना चाहिए, ठीक है। तो H one H two H three जो है वो उसी हाइपरबोला पे लाई करेगा, x y equal to c square, ठीक है। मतलब कि क्या, मतलब कि उस हाइपरबोला का इंटरसेक्शन अगर मैं दूसरे वाले सर्कल के साथ कराता हूं, इस वाले सर्कल के साथ कराता हूं, तो इससे जो हमारे पॉइंट्स निकल के आएंगे उनके पैरामीटर्स क्या होंगे, minus T four, minus T three and minus T two. मतलब कि अगर आप जो दूसरे वाले सर्कल है x square plus y square plus two g x plus two f y plus k equal to zero, इसमें आप x को सी टी और y को c by T रख देते हैं तो क्या आता है, तो आपको मिलेगा समथिंग लाइक this, correct. आइए टी स्क्वायर से फिर से मल्टीप्लाई कर देते हैं। टी स्क्वायर से फिर से मल्टीप्लाई करने के बाद आपको मिलेगा कुछ इस प्रकार से, ठीक है। अब दोस्तों ध्यान से सुनिए, ये ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ इक्वेशन का कंसेप्ट है। इसके जो रूट्स होंगे ना, इसके जो रूट्स होंगे वो होंगे minus minus T four, minus T three, minus T two. समझिए इस बात को, करेक्ट है ना, क्योंकि आपका जो t है यहाँ पे, आपका जो यहाँ पे t है वो क्या है, वो ले रहा है क्या क्या मान ले सकता है, वो माइनस टी टू हो सकता है, माइनस टी थ्री हो सकता है, माइनस टी फोर हो सकता है। इसका ये मतलब है कि इस इक्वेशन के जो रूट्स हैं वो है minus T two, minus T three, minus T four, correct ना। अब यहाँ पे देखिएगा कि प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स फिर से वन है, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे तो product of the roots is again one, ठीक है, c square by c square जैसा कि हम जानते हैं। तो मतलब कि अगर तीन root minus T two minus T three minus T four है तो चौथा वाला रूट क्या होना चाहिए, राइट। तो जाहिर सी बात है जो फोर्थ रूट है आपका, जो फोर्थ रूट है वो होना चाहिए माइनस टी वन, तभी तो आपका तीनों का जो प्रोडक्ट हो, सॉरी चारों का जो प्रोडक्ट होगा correct? That will become t1, t2, t3, t4, which is actually a 1 as per our second condition. या आपको याद होगा यहाँ पे सेकंड कंडीशन कहीं हम लोगों ने लिखा था, ये देखिए यहाँ पे लिखा था, ठीक है। तो दोस्तों इससे क्या शिक्षा मिल रही है कि ये जो इक्वेशन है, मान लीजिए इसको नंबर 3 बोलते हैं, इसके रूट्स, इसके roots, so roots of 3 are negative of roots of 1, ठीक है। तो हमारा जो पहला इक्वेशन था ना, पहला इक्वेशन का जो रूट है वो तीसरे इक्वेशन के रूट के नेगेटिव है, वाइस वर्सा, है ना। तो इसका जो रूट है, जो पहला हम लोगों ने लिखा था, c square t to the power 4 alpha c t cube plus five t square plus beta c t plus c square equal to 0, और जो लास्ट में हम लोगों ने लिखा है उसके रूट एक दूसरे के नेगेटिव हैं। तो दोस्तों c square t to the power 4 two g c t cube k t square plus two f c t plus c square equal to 0, और जो हमारा ओरिजिनल इक्वेशन था which was c square t to the power 4 plus alpha c t cube plus five t square plus beta c t plus c square equal to 0, the roots of these two equations are negatives of each other, ठीक है। इन दोनों के roots negative of each other हैं, ऑफ ईच अदर। मतलब क्या कि अगर मैं किसी एक को इक्वेशन को पकड़ूं, जैसे मान लीजिए मैं इसको पकड़ता हूं, पहले वाले को पकड़ता हूं और वहां पे t को माइनस टी लिख देता हूं। ध्यान से सुनिएगा, ये ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ इक्वेशंस का कंसेप्ट है। तो अगर मैं t को माइनस टी लिख देता हूं तो जो नया इक्वेशन हमारे पास बन के आएगा, the new equation that we will get from here, इसको मान लीजिए इक्वेशन नंबर 4 कहते हैं। तो इक्वेशन नंबर 4 और इक्वेशन नंबर 3, ये हमारा 3 इक्वेशन था, करेक्ट। तो इक्वेशन नंबर 4 और इक्वेशन नंबर 3 हमारे सेम इक्वेशन हो जाएंगे, करेक्ट। तो अगर सेम इक्वेशन हो जाएंगे तो आइए उनके कोफिशिएंट्स को कंपेयर कर देते हैं। तो हमारा अल्फा हो जाएगा नेगेटिव टू जी, हमारा के हो जाएगा 5, हमारा बीटा हो जाएगा नेगेटिव टू एफ, ठीक है। अब देखिए अल्फा प्लस बीटा ऑलरेडी दिया हुआ है हमें 6, इसका मतलब क्या, minus two g minus two f already दिया हुआ है 6, तो जी प्लस एफ क्या हो गया माइनस थ्री, ठीक है। के की वैल्यू ऑलरेडी 5 है, के की वैल्यू ऑलरेडी 5 है, तो हम लोग क्या करेंगे, g plus f plus k will become minus three plus five which is 2। So option number B आपका करेक्ट है, 2। Thank you for watching.